हेलो गाइज यह आज मैं आपको बहुत ही ब्यूटीफुल कुर्ती अमरेला कट की कटिंग और सीजिंग दोनों ही बताऊंगी तो यह देखिए दोस्तों अगर आपको प्लाजो भी निकालना है तो पांच मीटर हमारा यह फैब्रिक है जो जोजट का है और पांच मीटर मैंन उसक पहले हम क्या करेंगे चोली कट करेंगे तो जोली हम इनर में से क्ट कर लेते हैं इसको इक बाद सीजिशन जिए यह जैसे कि मैंने इनर को इसतरह करके 4 इसा करते हैं वो लिया है साड़े 8 कमर है वो साड़े 6 है और उसलिव हम तयार करेंगे डबल फ्रील में करेंगे तो यह साड़े 4 है आप अपनी मर्जी से कम ज्यादा यह ले सकते हो मैं इस माप के अकॉर्डिंग आपको बताऊंगी और सभी साइज के लिए आप यह मे उपती हो तो उसमें हम हीप देखते हैं यह हीप लगबख सबसे ज्यादा होती है फिर भी आपको एक बार समझा दूं जैसे इस माप में जो माप सबसे ज्यादा होएगा चेस्ट कमर और हीप में उसमें सबसे ज्यादा जो होएगा उस तना हम माप करके देखेंगे उसमें या दो इंच हम एक्ष्टा लेते हैं यह हमारा फोल्ड करने का तरीका होता है तो यह हमारा जैसे कि चेश्ट यह ज्यादा हैवी साइज नहीं है नॉर्मल है तो चेश्ट इसकी पलस करने के बाद सड़े आठ हिंच है तो हमें डेट इंच और एक्ष्टा चाहिए तो मैंने इसलिए किया है कि इस माप का इसमें बन जाएगा तो मैंने इस तरह से इसको एक बार फोल्ड कर लेना है ऐसे क्योंकि जैसे कि हमारी जो चेश्ट थी वो सड़े आठ थी तो हमारा एक्ष्टा फैबरिक इसमें बच गया है तो सबसे पहले हम एक बार यहां से इसकी लाइन करके इसको अलग कर देंगे जो हमारा वेस्ट फैबरिक है यह हमने एक्ष्टा फैबरिक कट कर दिया है उसके बाद हम जो इसकी लैंद्स तयार रखेंगे वो 14 इंच रखेंगे तो एक इंस हमने एक्ष्टा ले लेना है इसको हम अलग कर लेते हैं एक बार यह हमने अलग क सब्सक्राइब करें तो उस हिसाबसे तिरां लेंगे 5.5 इंच और 6.5 इंच 반ości लिए आप नीची सब्सक्राइब करेंगे यान समस्तिक में निक् civ का चैसे यह Experopa को Migkeiten पाइघाग्स कर देना है वो पॉने साथ लेना है वैसे हम जब कर दीआ हैं कि तो यह पॉने साथ मैं यहाँ पर ले दिया जो इसकी बरेश्ट का निशान था वह शाड़े आथ इंच पर ढात रहा है और जो कमर है वह शाड़े छेया इंच है तो इतना हमने एक्ष्टर लेकर करके इसको यहां से कट कर देना है यह हमने कट कर दिया है अब हम क्या करेंगे जो फरंट हिस्सा है उसकी छटाई करेंगे अलग से इसको हमने जो फरंट हिस्सा है अलग से निकाल लेना है यह हमारा बैक हिस्सा हो गया यह हमारा फरंट हिस्सा हो गया इसकी हम यहां से जैसे कि हमने जो नेक लेना है वो सड़े चार इंच पर लेना है यहां से और इसके उपर ऐसे निखान लगा देंगे यहां से हमने पहले तो इसको ऐसे सीधा कट कर लेना है क्योंकि यह हमारा फ्रंटी साथा इसकी हमने शटाई करनी ही थी और इसको हमने इस तरह से कट कर लिया है ये देखे जैसे की एक बार मैं आपको रखके दिखा देती हूँ ये हमारा बैक हिस्सा हो गया जो हमने थोड़ा एक्ष्टा लिया है यहां से भी हमने इसको बैक से अलगी सी छटाई दे देनी है तो ये हमारी उपर का जो टोप पाइड है वो कट के तयार हो गया है ये हमने उपर अब हम इसका जो उपर का हिस्सा है वो भी कट करेंगे जो मेन फैबरिक है उसमें से तो इसको भी हमने सेम ऐसे ही एक बार फोर फोल्ड कर लेना है यह हमने अच्छे से इसको four fold कर लिया है अब हम इसके उपर मैंने back हिस्सा उठाया और इसको भी हम सेम ऐसे ही रखते हुए cutting कर लेंगे और बाद में front हिस्से को रख करके उसकी अच्छे से shape दे देंगे यह हमने बिल्कुल equal cut कर लेना है एक बार दोनों हिस्सों को और front हिस्से की भी सेम च्छटाई कर देंगे इसकी हमने यह front हिस्सा इसके उपर रखा और इसकी भी हम सेम च्छटाई कर लेंगे जो हमने इनर की की थी तो यह हमारे दोनों हिस्से कटके तयार हो गए हैं यह हम फ्रंट इससे की इस तरह से एक बार छटाई कर देंगे यहां से भी यह हमारा फ्रंट हिस्सा हो गया और यह साइड में हमारा बैक हिस्सा हो गया यह हम उपर का हिस सामने कट कर लिया, अब हम इसमें से स्लीव कट करेंगे, तो स्लीव हमने कैसे कट करनी है, जैसे कि डबल फ्रिल मैंने पहले भी बताया है, यह तीन इंच हमने यहां से लिया, इसको हम एक बार सीधा कट कर लेंगे, और एक पट्टी हम पाँच इंच की कट कर लेंगे, जैसे कि एक बार थोड़ा हमें माप लेती हूँ, एक पट्टी हमने पाँच इंच की कट कर ली है, अब हमने क्या करना है, जैसे कि यहां से हलकी सी सिंगल को एक बार ऐसे ये दो पटिया जैसे कि मैंने कट की इसको हम हलका सा राउंड से इस तरह से दे देंगे ये हमने राउंड से इस तरह से दे देना है ये हमारा मोहरी वाला हिस्सा है जैसे कि ये हमने दे दिया अब हम इसको इस तरह से रखेंगे और यहां से हमने जितना डिस्टेंस हमारा यहां पर है जिसकी दो इंच है तो दो दो इंच का हमने गया पर रखते हुए यहां से भी हमने इसकी कटिंग कर लेनी है यह हमारी डवल फ्रिल स्लिव कट के तयार हो गई है यहां से हम हलकी सी छटाई कर देते हैं इस तरह से दोस्तों यह हमारा आगे का हिस्सा है और यह पिछे का है हलकी सी हम आरम होल की भी छटाई कर देते हैं इस तरह से यहां से हमने कट लगाया यहां पर हम आरम होल स्टिच करेंगे और यहाँ पर पिको करके इसको आग्गे से ये ओपन छोड़ देंगे ये हमारी स्लीव कट हो गई है अब हमारा जो फैब्रिक बच गया है इसमें से एक तो हमने पैंट निकालनी है और एक निचे का जो हम घेरा तयार करेंगे वो हम निकालेंगे तो पहले हम इसमें से घेरा निकाल लेते है अब हमने क्या करना है इसको इस तरह से दो हिस्से पकड़ते हुए जैसे कि मैंने ये दो हिस्से पकड़े और इसको इस तरह से ट्रेंगल सेप में बिचा लेना है वहुत अच्छे से लिए मैं आपको एक बाड नीचे बिच्शा कर दिखाते हूं ये देखिए जैसे की हमने इस तरह से ट्रेंगल सेप में एक बाड बिच्छा लिया है ये ऐसे हमें विलकुल फिनिसिंग affirmation उसके बाद जो हमारा ये korner है इससे हम मापेंगे हमारा ये निसान कहा तक आया है येनके 10 इंच पर हमारा निसान आया है हमने 10-10 इंच पर round save दे देनी है इस तरह से अब हम इस round को वाप कर देखेंगे हमारा कितना हुआ है तो हमने इस तरह से इसको मापा यह हमारा साड़े आठ इंच हुआ है तो साड़े आठ इंच हमारा चल जाएगा हम इस राउंड के उपर से इसको कट करेंगे अगर हमारा कम ज्यादा होता है जैसे कि ज्यादा हो जाता है 9.9 इंच तक तो हम यह गोलाई थोड़े है उपर को देंगे अगर कम हो जाता है तो हम यह राउंड थोड़ा हा नीचे को देंगे बस यही इसका तरिक्का होता है अब हम इसकी लेंथ मापेंगे दोस्तों इसकी लेंथ हम यहां से लेकर के मापेंगे एक इंच़् हमने वैसे अक्ष्राल यह था 14 इंच पर हमने यहां पर निशान के उपर 14 इंच रखा और जितनी भी हमने लेंग्स तयार करनी है उतनी पर हम निशान लगा देंगे पूरे पर निचे से फॉल्ड करना है तो हमने एक्स्टा लेना होगा एक या डेड इंच बट हमने फॉल्ड नहीं करना हमने नीचे पीको करनी है इसलिए मैंने पूरा तयार करना था पूरे पर निचान लगा है अब हम क्या करेंगे इसको कट कर लेंगे यहां से और यहां से फिर आपको आग्या दिखाते हैं अब हम इसको बताती हो कि क्या जोड़ेंगे ऐसे कि हमारी यह जो उपर हमने चोली कट की थी इसके साथ हम इसको जोड़ देंगे और जो निच्चे हमारा साइब में फैब्रिक बच गया उसमें से दोस्तों हम पेंट निका लेंगे तो इसको हम एकब बार साइड कर देते है और इसको place करेंately और इसके साथ ऐसे सीधा जोड़ देंगे फिर भी मैं एक बार आपको बताओं तो उसके लिए सबसे पहले हमने क्या करना है हमने जो इनर है और जो चोली का पार्ट उपर फ्रंट था उसको हमने कच्चा कर लिया चारो तरफ से दोनों हिस्से हमने इनर के साथ इस तरह से ज् बाद हम इसको सेंटर से आलक कर लेंगे फ्रंट इससे को यह जैसे कि हमने इस तरह से मिलाया और इसको बीच में से कट कर देंगे यह जैसे कि हमने बीच में से इसको कट कर दिया है अब हमें इसके बीच में पोटली बटन लगानी है तो पोटली बटन हम दो तिन तरीके से बनाते हैं जैसे कि हमने मोती के साथ भी पोटली बटन बनाना बताया आपको कई बार और इससे भी हमने जैसे कि छोटा-छोटा कपड़ा कट करके भी हम पोटली बटन बनाते हैं और यो थर्मा कॉल की छोटी-छोटी गोल्या होती है उसके साथ भी हम पोटली बटन बनाते ह जो इसी का फैब्रिक है उसके और इसके साथ है पोटली बटन बनाएंगे तो पोटली बटन के अलावा एक हमने क्या चाहिएगा दस्तों जैसे कि यह बोटनेक मैंने कट किये हैं बोटनेक की कटिंग भी मैंने बहुत अच्छे से बताई है इनको भी आप एक बार जो इसका इनर वाला फैब्रिक है उसके उपर स्टिस कर लेना है इनको स्टिस कर लेंगे और पोटली बटन हम तयार कर लेंगे और फिर मैं आपको इसमें लगाना थोड़ा हा बताती हूँ कि कैसे हम लगाते हैं पोटली बटन एक बार हलका हा तरिक का बता दूँ कि कैसे हम बनाएं जैसे कि हमने इस तरह से फैब्रिक लिया थोड़ा है जो हमारे छोटे छोटे टुकडे हैं इसको हमने इस तरह से इसके अंदर रखा जैसे कि यहां से इस पर हम दागा लपेटेंगे इस तरह से यह मैंने डवल फैबरिक लिया क्योंकि ज्यादा ही पतला था तो यह बाहर शो हो रहा था हमने इस तरह से इस पर दागा लपेट देना है और इसको हम यहां से कट कर देंगे इस तरह से हमने सभी potly buttons को तयार कर लेना, same size में तो जिसे कि दोस्तों हमने ये potly button तयार कर लिये हैं ये मैंने जैसे कि हमारे कहां तक लगाने start करने हैं उस हिसाब से ही तयार किये हैं अगर कम ज्यादा रहे तो हम बाद में बना लेंगे तो ये देखें जैसे कि मैंने बोटनेक जो तयार करना है उसकी लेंद हमने 4.5 इंच तयार रखनी है जो हम बनाएंगे तो उसके बाद हमने 5 इंच पर निसान लगा लेना है यहां कि हम जो पोटली बटन लगाना स्टार्ट करेंगे वो 5 इंच से स्टार्ट करेंगे लगाना हमारा right हिस्सा है right हिस्से पर हमने लगाना start करना है तो हमने इस तरह से इस पर potly button लगाने है और वो भी और सुवीदा हमारी हो जाई तो हमने क्या करना है एक हमने cd line draw कर लेने इस तरह से यह हमने cd line draw की अब मैं आपको चली machine पर लगाना बताती हूं ये पोटली बटन इस तरह से लगाते चलेंगे क्यासिस सिंगल मैं के बीना तो ये कोटली बटन हमारे लगेंगे नहीं ये हमने इस तरह से एक-पटाएया और same distance रखते हुए हमने सारे पोटली बटन लगादेने हैं इस तरह से यह हमने सारे पोटली बटन कंप्लीट कर लिए थे और उसके बाद दोस्तों हमने जो दूसरा इससा है वो लिया और इसको हमने सेम इसके ऊपर रखते हुए ऐसे से इस तरही शिलाई लगा देनी है आप चाहो तो जो हमारी जो सिलाई आई है उसके ऊपर से भी लगा सकते हो फिर हम इसको पलट देंगे स्ञवबट मैं सीधा इस तरह लगा लेंगे से लाई पिर आपको दिखाती हूँ हमने बहुत ही फिनिसिंग से एक बार यह लगा ले लिए पूरी लैंज तक लीघा लेंगे अब हम इसको इस तरह से सीधा करेंगे तो यह हमारे पोटली बटन देखिए बहुत ही फिनिसिंग से लग कर आए हैं अब हम इसके ओपर शिलाई लगा देंगे अम चाहें तो इनको इस तरह से अगर बाईचांस आपको ऐसे इनका फेस करना है तो ऐसे भी कर सकते हो आप अपने मर्जी के अकॉर्डिंग जिस साइड रखना है वैसे कर सकते हो यह मैं एक बार हम लगा लीगे पूरे पर हमने शिद्छीय लगा लेनी है यह हमने यह हां से या प्रटली बटन लगा कर त्यार, अब हम क्या करेंगेही हिस हिसके साथ करेंगे तो towह हम इस ता runs करेंगे यहां से हमने इसको ऐसे करके सिलाई लगा देनी है सेम हम एते ही back हिस्से पर भी इसको सीड लेंगे उसके बाद हम इसके neck तेयार करेंगे और फिर sleeve attach करेंगे और फिर सीथी fitting की सिलाई लगा देंगे एक एक inch की यहां से round shape दे नी है दोनों हिस्से की जब हम यह नीचे से ज्वाइंट करें तो हमने यह सेप जरूर दे लेनी है क्योंकि इससे हमारी जो सिलाई है एकदम फिनिसिंग से आएगी यहां से भी हम इसको एक बार ऐसे कट कर लेते हैं और अब हम इसके ऊपर जो इसका नीचे वा लगे रहा है उसको ज्वाइंट करेंगे यह ने जैसकि यह ज्वाइंट कर लिया फ्रन्ट और बैक दोनों में यह मैंने नीचे पहले इनर नहीं देना था बट अब मुझे इसमें इनर डालना है तो अगर बाइज़न साथ को भी बाद में इनर की एसा लगे कि आपने डालना है तो आपको इसके लिए भी अगर इन इसको भी लेना है और जितनी हमने लैंद रखनी है उसी साथ से इसमें हम लैंद कम ही रखते हैं तो इसमें हम इतनी लैंद रख लेंगे जितना की हमारा ये बंद हिस्ता रहा है तो मैंने 27 इंद पर लिया जैसे की यहां पर हमने सीज़स रखी तो यह हमने पूरे राउंड पर निसान लगा देना है इस तरह से और इसको हम कट कर लेंगे यहां से भी और यहां से भी तो यह मैंने यहां से कट कर लिया यह बीच में से जो हमारा जॉइंट है इसको भी हम अलग कर लेते हैं एक बर अब हमने इनर इसको इसतरे से लगाएंगे जैसे कि हमारा यह हिस्सा हमने wrong side पलटा और इसमें से एक हिस्सा हमने इसतरे से उठाया और जो हमने निच्चे की तरफ यह joint लगाया था इसको इसतरे से पकड़ते हुए हमने इसी के उपर से एक सिलाई और लगा देनी है जो हमने यह इसलाई लगाई हुई है तो ये हमारा इनर भी इसमें लगकर कंप्लीट हो जाएगा ये हमारा इतना उच्चे तक आजाएगा नीचे हमने फीको अफ़नी है और इसके उपर मैं बोटनेक बना लोंगी, simple से, यह देखिए हमने, một बोटनेक सींपल से तयार कर लिए हैं, यह बैक है और यह फरनट才 का है, जयसे कि इस त्तरह से मैं या बार आपको दिखा देती हूं, यह हमारे बोटनेक है, बनकर कुछ इस तरह से ready हो गए है हमने solder भी इसके stitch कर लिए है अब हमने क्या करना है इसकी sleeve attach करनी है पहले तो sleeve जो हमने तयार की थी यह हमने sleeve cut की थी हम कुछ इस तरह से इसको तयार करेंगे यह देखे ऐसे यह मैंने एक बार एक करके दिखाई है तो यह हमने pico भी इस पर कर ली है इसको हम इस तरह से सीधा रखेंगे जो हमारा बड़ा part हमने cut किया था और एक यह हमने छोटा part cut किया था अगर आपको समझना आए तो एक बार आप back जा करके देख सकते हो इस पर हमने pico complete कर ली यह मैंने center में cut लगाया है तो cut के साथ cut को मिलाते हुए हमने एक सीधी सिलाई इसके उपर लगा लेनी है यह हमने सीधी सिलाई लगा ली है अब हमने क्या करना है यह हिस्सा हमने जो इसको हमने इस तरह से रखते हुए दोनों तरफ यह स्लिव अटेच कर देनी है यहां से यहां तक ऐसे और दूसरी साइड की भी हम अटेच कर लेंगे यह देखे यह हमारी स्लिव बनके कुछ इस तरह से दिखेंगी बहूत ही सुन्दर यह लगेंगी और उसके बाद यह स्लिव जो आप सैदे तस्वीर में देख रहे हो यही फ्रोक है मैंने कम्प्लीट पहना हुआ है जो मैंने इसकी कटिंग आपको स्टेचिंग और कटिंग दिखाई है सेम यही तरीका फोलो करके मैंने यह फ्रोक बनाया है तो अगर आपको कुछ भी समझना आया हो तो आप बैक चाकर भी एक बार दोबारा से देख सकते हो यह सभी माप के लिए सेम है मेजरमेंट तो अब हम इस पर फिटिंग लगाएंगे तो फिटिंग के लिए हमने क्या करना है यह देखिए जैसे कि हम यहां से फिटिंग लगाएंगे साड़े छे इंस कमर थी तो तेरा इंस पर मैंने यह निसान लगाया दोनों तरफ और जैसे कि 34 इनकी चेश थी तो उसी साव से मैंने साड़े आठ इस तरफ से लिया है और साड़े आठ ही मैंने इस तरफ से लिया कि यहां से फिटिंग इस तरह से लगा लिए स्ल्यूक के उपर से हमने लगाने स्टार्ट करनी है और यहां तक हमने फिटिंग का निशान लगाया बाद में हम थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस रखते हुए सेम ऐसे पूरे पर नीचे तक सिलाई लगा देंगे यह देखिए य इसका हमने नेक पोटली वटन बनाकर तयार किया है यह इसके बोट नयक है बिलकुल एकवल है फ्रेंट और बैक दोनों और यह इसका नीचे का घेरा है यह भी बहुत ही ओपन में बना है इसका मैं एक बार आपको डाल कर भी लुप दिखाती हूं कि यह कैसा बना है बहुत बनाया दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो जरा सी भी पसंद आए तो प्लीज लाइक एंड से जरूर कीजिएगा और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिएगा अगर आपको कुछ और भी नया सीखना है वो भी आप कोमेंट में बता सकते हो दोस्तों उसक I can need a demon star when they do what they do and now I feel like taking off find a place with the view the pain is never gonna stop if it's controlling you I know the time can heal it all I just gotta get through I just gotta get through I just gotta get through I just gotta get through